नमस्कार आप देख रहे हैं A.N.P. टाइम्स और स्वागत है आपका हमारी ताज आपडेट में मैं हूँ आपके साथ अपना आपके इंद्र सरकार द्वाराज Citizenship Amendment Act याने की नागरिक्ता संशोधन कानून लागू करने के बाद विपक्षी तल अपने अपने तरीके से यहाँ पर विरोध कर रहे हैं इस कानून कर दिल्ली के मुक्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के सुप्रीमो अरविंद केजरिवाल ने भी इस मुद्दे पर बड़ी बात रखी दरसल हाल ही में अरविंद केजरिवाल ने इस कानून को लेकर साफ कहा कि पहले आप देश के युवाओं को और देश के मध्यमवर्ग को नौकरी दें और उसके बाद बाहर से आए शरणार्थियों को लेकर आप अपनी बातें आगे रखें आपको बदा दें कि इसी मुद्दे को लेकर हाल ही में बिल्ली मुख्यमंत्री अरविंद केजरिवाल के घर के बाहर से आये शरणार्थियों ने पूरे तरीके से विरोध प्रदर्शन किया दरसल अरविंद केजरिवाल ने कई सारी बाते कहें केजरिवाल का कहना था कि बाहर से जो और साफतोर पर अर्विंद केजडिवाल के घर के बाहर की घेराबंदी करें। अलगी आपको बता दें कि CAA का कानून विपक्षी दलों के मताबिक केंदर सरकार के लिए एक चुनावी हद कंडा था और उन्होंने बिलकुल सटीक समय पर इसे लागू किया ताकि वो चुनाव जीत सके। बता दें आपको कि ग्रे मंत्री अमिट शाह और उनकी टीम आज शर्णार्थियों के आवेदन के लिए एक आउनलाइन पोटल जल्द ही नंबर के साथ जारी करेगी। उसके बाद जो ही शर्णार्थी जो पाकिस्तान, बांगलदेश या फिर अफ़गानिस्तान से आए हैं जो गएर मुस्लिम हैं उनको लेकर वो आवेदन कर सकते हैं जो 31 दिसंबर 2014 से पहले से रह रहे हैं और उसके बाद के लोग फिलाल आवेदन नहीं कर सकते हैं। चाहे दिया ही वज़य है कि आप अर्विंद केजरिवाल के घर के बाहर जम करना पतरशन होता हैं। अब यह देखना होगा कि आने वाले समय में किस तरीके से इस बुद्धे को लेकर कई तरीके की बाते निकल कर सामने आएगी। फिलाल इस खास अबडेट में तरह ही हमें के दिए अजाज़त और हाँ हमारे चैनल एंपी टाइम्स को सब्सक्राइब करना फिल्फिल में गुलिएगा हमुस्कार